यूट्यूब पे जो लोग हमारी वीडियोस को देख रहे हैं, मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि हम ऑलरेडी ये लेक्चर अपने पेड वाले बैच में करवा चुके हैं। तो अगर आप लोग female supervisor एग्जाम को लेके सीरियस हैं और आप लोग female supervisor एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं हमारा best course for female supervisor exam. और इस कोर्स में हम आपको दो से तीन मंथ्स के अंदर पूरा कंप्लीट सिलेबस कवर करवाएंगे और इस कोर्स में आपको प्रॉपर कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, कंप्लीट नोट्स एमसीक्यूज मिलेंगे और साथ में कंप्लीट टेस्ट सीरीज प्रोवाइड की जाएगी। और इसी के साथ साथ हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन गारंटी। हम इसमें हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन गारंटी इसलिए प्रोवाइड कर रहे हैं क्योंकि जो कंटेंट मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं और जिस तरह की अप्रोच मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं हमारे पेड कोर्स में, बस आपको उसको फॉलो करना है। क्योंकि किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है concise material plus number of revision, ठीक है। और ये दोनों चीजें हम लोग प्रोवाइड करेंगे हमारे पेड कोर्स में। मतलब आपको अच्छे मटेरियल के साथ साथ आपको एमसीक्यूज प्रैक्टिस और टेस्ट सीरीज के थ्रू आपको प्रैक्टिस रिवीजन करवाया जाएगा, सो that कि आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन जो है वो हो जाए। बाकी जितने भी कैंडिडेट जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं करा, ज्वाइन करने के लिए आप मुझे मैसेज कर सकते हैं मेरे व्हाट्सअप नंबर seven double zero six double three two seven two four पे। मैसेज में आप करके आपको सिंपल लिखना सुपरवाइजर कोर्स। जैसे आप सुपरवाइजर कोर्स लिखेंगे आपको हमारी ऐप का लिंक मिल जाएगा, आप सिंपली ऐप इंस्टॉल करके कोर्स बाय कर सकते हैं। ऑलराइट, मैं अगेन बोल दूं कि ये जो कोर्स हमने लॉन्च करा है इसमें हम लोग हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन गारंटी दे रहे हैं। हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन गारंटी इसलिए दे रहे हैं क्योंकि हम जो भी कंटेंट आपको प्रोवाइड करेंगे बस आपको वही करना है और उसी को रिवाइज करना है, रेस्ट जो जिम्मेदारी वो हमारी। ऑलराइट, तो ज्वाइन करें अभी, क्यों अपना टाइम वेस्ट करना, जल्दी से ज्वाइन करो और स्टार्ट करो। Alright, thank you. Finally अब हम स्टार्ट करेंगे Caste System इन इंडिया, मतलब एक अलग जो टॉपिक है Caste System इन इंडिया वो हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो Caste System में हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं सबसे पहले उसकी बात करते हैं। तो सबसे पहले Caste System हम मीनिंग पढ़ेंगे, फिर हम डेफिनेशन पढ़ेंगे, ओके, फिर हम ओरिजिन पढ़ेंगे। भाई ओरिजिन कैसे हुआ Caste System का, जैसे मैंने आपको बोला ना कि Caste System जो है वो बहुत पुराना है हमारे इंडिया में, भाई हमारे इंडियन सोसाइटी में, तो वो सारी चीजें हम लोग पढ़ेंगे। Then उसके बाद हम फीचर्स पढ़ेंगे Caste System के, फिर हम मेरिट्स पढ़ेंगे Caste System के, डीमेरिट्स पढ़ेंगे Caste System के। तो मतलब ये सारी के सारी एज अ होल हम किसी भी चीज को नहीं छोड़ेंगे जो इंपॉर्टेंट है फॉर your exam, ठीक है। मुझे पता है कि इन डिफरेंट डिफरेंट सब टॉपिक में से एक आधा क्वेश्चन जो है वो आपको पूछ लिया जाएगा, ओके। तो एक्चुअल में मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ बार बार कि आ, हम लोग कोई भी चीज़ नहीं छोड़ेंगे। मुझे किसी ने ऐसे मैसेज करा, मैंने एक वीडियो में डाला होगा कि हम लोग सिर्फ इंपॉर्टेंट चीज़ें करेंगे, वो जो हाई लेवल है उसको छोड़ देंगे। तो किसी ने मुझे ऐसे मैसेज कर दिया कि सर उसी दस परसेंट में ऐसे चीज़ें बनती हैं, अगर आपने वो नहीं कराया तो हम पास कैसे होंगे। भाई आपको एक चीज़ बता दूं, उस दस परसेंट मैंने ये नहीं बोला था कि हम दस परसेंट को छोड़ देंगे, मैंने सिर्फ ये बोला था कि हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को करेंगे, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हाई लेवल करने की जरूरत नहीं है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीज़ आपकी बनती है वो एक भी नहीं चीज़ छूटेगी, ये वादा है मेरा आपसे, ठीक है। चलो अब सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे meaning of Caste System से। तो Caste System जो है उसके मीनिंग की अगर हम फर्स्ट बात करें तो आपको Caste System में सबसे पहले याद रखना है कि ये जो वर्ड है कास्ट, क्या जो कास्ट वर्ड है इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ है, ठीक है। कास्ट वर्ड का ओरिजिन हुआ है स्पेनिश वर्ड जिसका नाम है कास्टा, ठीक है, सॉरी ये कास्टा, एक सेकेंड, ये जो ओरिजिन है हमारे वर्ड, ये जो कास्ट जो वर्ड है इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ है, स्पेनिश वर्ड कास्टा से, ठीक है। अब जिसका मतलब क्या है, ब्रीड। क्या मतलब होता है जिसका, ये स्पेनिश में कास्टा का मतलब क्या होता है, which mean breed, race, strain या कॉम्प्लेक्स हेरिडिटरी क्वालिटीज। समझ आई, क्लियर है? तो कई बार एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है वो कि the, the word the word caste, uh, is taken from which of the following Spanish word। तो क्या आंसर होगा? आंसर होगा कास्टा। भाई जिस तरह के और मैं क्लियरली आपके सामने क्वेश्चन बना के बोलता हूँ ना, डिटो यही क्वेश्चन एग्जाम्स में आते हैं, इसी तरह से आते हैं। अगर तो आप मुझे समझ पा रहे हो तो बहुत बढ़िया, अगर नहीं समझ पा रहे हो तो समझा दूँगा यार, चाहे मुझे दस बार क्यों ना बोलना पड़े। ओके, टेंशन मत लो। अब समझ आई, ये जो पहली जो, अ, पैराग्राफ है, पहली तो तीन चार लाइन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहीं से कई बार एक मार्क्स आपको डायरेक्ट पूछ लिया जाता है। कैसे? जैसे मैंने आपको बोला कि ये जो ओरिजिन है, कास्ट वर्ड का जो ओरिजिन है, ये स्पेनिश वर्ड कास्टा से हुआ है, जिसका मतलब क्या है, ब्रीड, रेस, स्ट्रेन या कॉम्प्लेक्स, ठीक है। अब ब्रीड, यार अब मुझे ब्रीड, रेस, स्ट्रेन ये सबका एक ही मतलब है, एक ही चीज है जो मैंने रेस आपको पढ़ाया ना ऊपर। अच्छा ब्रीड का क्या मतलब, देखो मैं ब्रीड वर्ड आपको बताता हूँ, जैसे <laughs> जैसे कुत, मतलब एग्जांपल देता हूँ, जैसे कुत, कुत्तों का पता है ना आप लोगों को, जब आप कुत्ता लेने जाते हो आपको बोलते हैं किस नस्ल का है, किस ब्रीड का है, ठीक है। तो कुछ बोलते हैं ये बुलडॉग है, कुछ बोलते हैं भाई ये वो क्या बोलते हैं उसको <clears throat> Labra, क्या बोलते हैं, लैबरा हो गया। और इसी तरह से जैसे वो पिटबुल बड़ा मशहूर है आज के टाइम पे, है ना। तो ये क्या है, ये ब्रीड है ना। इसी तरह से लोगों की भी ब्रीड होती है भाई, ठीक है। तो ये basically breed don't, don't take it in, in a way of Indian society, क्योंकि हम जो कास्टा वर्ड पढ़ रहे हैं ये स्पेनिश वर्ड है और स्पेनिश वर्ड के अकॉर्डिंगली इस, इसका जो मीनिंग है वो दिया गया है कास्टा का, ठीक है। ये हमारे इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है, याद रखना भाई, ठीक है। तो अब यहाँ से दो क्वेश्चंस बन सकते हैं आपके। फर्स्ट वाले, पहला जो क्वेश्चन है वो बनेगा कि the word caste is taken from which of the following Spanish word। तो क्या आंसर आएगा? आंसर आएगा कास्टा, ठीक है। क्या आंसर आएगा? कास्टा। ओके, अब दूसरा क्वेश्चन जो है वो बन सकता है आपका कि the word casta which is Spanish word, origin, Spanish word, meaning, ठीक है, ऐसे लिख सकता है। What is the meaning of casta word, ऐसे भी लिख सकते हैं इन स्पेनिश लैंग्वेज। क्या, what is the meaning of casta word in Spanish language. तो आंसर अगर नीचे आपको ये ब्रीड, रेस, ट्रेन लिखा होगा ना, तो इसी को आपको टिक करना है क्योंकि यही आंसर होगा। तो इस तरह से आपके फर्स्ट वाले से ही दो क्वेश्चन बन, मतलब एक या दो मार्क, एक मार्क्स आपको मिल सकता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट, Caste System जो है, अब Caste System जो इंडिया में ऑब्वियसली आप सभी लोग जानते हैं social stratification सिस्टम है जो सेंचुरियों मतलब सदियों सदियों से है भाई, सदियों सदियों मतलब एंशिएंट टाइम पे, महाभारत के टाइम पे हम लोग महाभारत के टाइम पे या वर्णास में अगर ये आ, लिखी हुई चीज है, ठीक है, तो जाहिर सी बात है ये बहुत पुरानी है। ओके, तो सेकंड में हमने ये पढ़ा। थर्ड में हम लोग पढ़ते हैं कि it's a hierarchical system that categorize individuals into distinct social group या caste, with each caste occupying a special position in the social order. मतलब जो मैंने ऑलरेडी आपको बताया, क्या लिखा है कि Caste System जो है वो एक हायरार्किकल सिस्टम है, हायरार्की, ठीक है, ये लैडर इसको बोलते हैं हायरार्की। तो यहाँ पे क्या लिखा है कि लोग जो हैं वो कैटेगराइज कर, मतलब इंडिविजुअल जो है इस सोशल, इस कास्ट में डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में बटे हुए हैं, ठीक है, Caste System बटे हुए हैं, और जो भी जिस भी कास्ट में वो पैदा होते हैं उसी के अकॉर्डिंगली वो सोसाइटी में एक पोजीशन जो है वो होल्ड करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ब्राह्मण फैमिली में कोई अच्छा बंदा पैदा हो गया, चाहे वो जितना मर्जी नालायक है, कोई फर्क, फर्क नहीं पड़ता, बट उसको रिस्पेक्ट प्रॉपर उसी ब्राह्मण की तरह मिलती है, ठीक है। और वहीं पे अगर कोई इंसान लोअर शूद्र फैमिली में पैदा हुआ, चाहे वो हाईली इंटेलिजेंट है, बट उसे देखा उसी नजर से जाता है। यही चीज लिखी हुई है कि Caste System में आ, क्या होता है कि एक इंडिविजुअल जो है डिफरेंट डिफरेंट कास्ट में वो लोग कैटेगराइज किए जाते हैं और उस कास्ट के अकॉर्डिंगली ही उनको स्पेसिफिक पोजीशन मिलती है सोशल ऑर्डर में। सोशल ऑर्डर मतलब सोसाइटी का जो ऑर्डर है, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? ओके, चलिए अब हम नेक्स्ट पढ़ते हैं कुछ हायरार्की ऑफ कास्ट की, जो मैंने ऑलरेडी आपको एग्जांपल्स दी हैं, ठीक है। ट्रेडिशनली कुछ हायरार्की थी कास्ट की, जिसमें सबसे टॉप लेवल पे कौन होते थे? ब्राह्मण्स होते थे, ठीक है, मतलब प्रीस्ट हो गया या स्कॉलर्स हो गया, इनका मेन काम होता था पढ़ना पढ़ाना, पढ़ना और पढ़ाना, ठीक है, और ये टॉप लेवल पे होते थे। नेक्स्ट जो होते थे वो थे क्षत्रियास, मतलब इनका मेन काम होता था ये, ये वॉरियर्स होते थे, ठीक है, रूलर्स वगैरह होते थे। अब सेकंड नंबर पे ये आते थे। फिर आते थे वैश्यास, जो मर्चेंट, मतलब ये जो व्यापारी लोग होते हैं उनको बोला जाता था। फिर लास्ट में आते थे शूद्रास, जो लेबर या सर्वेंट मतलब कैटेगरी में आते थे। तो ये कुछ हायरार्की थी आ, कास्ट की, जो ट्रेडिशनली हमें देखने को मिलती है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट इन्होंने लिखा है कि Caste System इन इंडिया, इसका बहुत ही ज्यादा इंपैक्ट, ठीक है, किसके ऊपर? इंडिविजुअल की लाइफ के ऊपर। अब कैसे सुनो, मतलब कि कोई इंसान किसी कास्ट में पैदा हुआ, भाई उसकी शादी भी उसी हिसाब से होगी, ठीक है। तो वही इन्होंने लिखा है कि इंडिया में जो Caste System है उसका बहुत मेजर इंपैक्ट है एक इंडिविजुअल लाइफ में, एक बंदे की जिंदगी में। तो वहां पे लिखा है इट इन्फ्लुएंसेस मैरिजेस प्रैक्टिस, मतलब मैरिज को भी इन्फ्लुएंस करता है ये। जैसे फॉर एग्जांपल बंदे को अपनी ही कास्ट में मैरिज करनी है, ठीक है, मतलब यहाँ एंडोगेमी मैरिजेस जो है प्रैक्टिस की जाती है, जहाँ पे इंसान जो है वो अपनी ही कास्ट में मैरिज करता करता है, ठीक है। तो देखो मैं भाई जो बातें आपको बता रहा हूँ ना, ये ऐसा मत समझना कि हम लोग प्रेजेंट टाइम की बात कर रहे हैं, आजकल तो बहुत कुछ हो रहा है, ठीक है, लेकिन हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है तो हमें Caste System उस पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो वहीं पे लिखा है कि नेक्स्ट जो है इंटरकास्ट मैरिजेस जो हैं Caste System में, ठीक है, वो इंडिया में Caste System है। देखो अगर हम आज कोई अच्छी सोसाइटी पॉश एरिया में रह रहे हैं, अगर तो आप लोग सलमान खान या शाहरुख खान जितने फेमस हैं फिर तो आप लोगों के लिए ये चीज़ें मैटर नहीं करती, सिंपल सी बात है। फिर क्योंकि Caste System फिर आपके लिए मैटर करेगा नहीं, आप तो सीधा, अ, क्लास सिस्टम में पहुंच जाओगे, फिर आप उस क्लास सिस्टम में जाके जो मर्जी काम करो कोई नहीं आपको रोकेगा। लेकिन वो होता है ना कुछ, अब हम जैसे लोग होते हैं, मेरे जैसे जो लोग होते हैं जो मतलब छोटी फैमिलीज में हैं, हम लोग एक ही चीज बोलते हैं कि जिंदगी में कुछ हो ना हो इज्जत बहुत दी है ऊपर वाले ने, अब उसी इज्जत को ही हमने आगे बढ़ा के रखना है। ओ भाई जिस दिन आप इज्जत उज्जत की बातें जो होती है ना, ये वही लोग करते हैं जिनके अंदर जो, जो इकोनॉमिकली अपने आप को स्ट्रांग नहीं कर पाते, ठीक है। तो वही चीज यहाँ लिखी है कि Caste System में बेसिकली क्या है कि ये बहुत तरह से इंसान की जिंदगी को इन्फ्लुएंस करता है, जिनमें से एक मैरिज भी है। मतलब मैरिज करने के लिए भी आपको अपनी कास्ट में करनी है, आपको ये नहीं है कि कोई ब-, कोई लड़की या लड़का आपको अदर कास्ट का बड़ा अच्छा या बहुत हो गया उससे कुछ, तो वहाँ इंटरकास्ट मैरिजेस जो है वो Caste System में डिस्करेज किया जाता है। क्लियर है, समझ आई? चलिए अब उसके बाद इन्होंने कहा कि Caste System में जो आप काम करते हो ऑक्यूपेशनल रोल जो होता है वो भी एसोसिएटेड होता है स्पेसिफिक कास्ट के साथ। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको एक चीज़ बोली थी कि, आ, आज के टाइम पे वैसा नहीं है, पुराने टाइम की बात कर रहा हूँ, कि क्या होता था कि जिस कास्ट में बच्चा पैदा हुआ उसी, उसी कास्ट के रिलेटेड जो भी काम है बस उसको वही करना होता था और वो नहीं कर सकता। जैसे फॉर एग्जांपल कोई बंदा चमार फैमिली में पैदा हुआ तो वो मतलब जूतों का ही काम करता था, अगर कोई खतरे फैमिली में पैदा हुआ तो वो फिर वॉरियर ही होता था, अगर कोई बंदा, आ, वैश्य फैमिली में पैदा हुआ तो वो बंदा जो है वो व्यापारी करता था। इस तरह से पुराने टाइम से, पुराने टाइम में कास्ट के साथ जो थे वो ऑक्यूपेशंस भी जुड़े हुए होते थे। क्लियर है?